गुड मॉर्निंग। आज हम लोग सर्चिंग टेक्निक शुरू करेंगे सी में। सर्चिंग टेक्निक बेसिकली एक रीजनिंग है, एक लॉजिक है, जिसका मतलब होता है एलिमेंट्स को किसी पर्टिकुलर अरेंजमेंट में सजा देना। और अरेंजमेंट हमारे पास दो ही है, या तो हम असेंडिंग ऑर्डर में करते हैं या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में करते हैं। अगर मान लीजिए कि असेंडिंग ऑर्डर में अगर कुछ नहीं दिया हुआ है तब तो बाय डिफ़ॉल्ट हमको असेंडिंग ऑर्डर में ही अरेंज करना चाहिए, क्योंकि अरेंजमेंट का मतलब असेंडिंग होता है, डिसेंडिंग से नहीं होता है। इस बात को हम लोग जानते हैं। आज हम लोग एक बहुत पॉपुलर, एक बहुत लोकप्रिय जो टेक्निक है हमारे पास, बब्बल सॉर्ट टेक्निक, उसके बारे में डिस्कस करेंगे और उसके रीजनिंग को पहले समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर यह रीजनिंग कैसे काम करता है। तब उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम लोग उसके ऊपर एक प्रोग्राम भी देखेंगे जो हम लोग सी में लिखेंगे। यद्यपि एक बार अगर रीजनिंग समझ में आ जाए तो हम लोग सेम रीजनिंग को ही सी प्लस प्लस में, जावा में, पाइथन में, जिस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में आप कंफर्ट होइए उसमें आप लिख सकते हैं, क्योंकि Data Structure एक रीजनिंग है, एक लॉजिक है, एक लॉजिकल अरेंजमेंट ऑफ डेटा होता है। ठीक है, तो फिर आइए फिर सबसे पहले हम लोग उसके लॉजिक को समझने की कोशिश करते हैं। आइए फिर हम लोग एक डेटा सेट पहले ले लेते हैं, फिर उसको अरेंज करते हैं बब्बल सॉर्ट के एल्गोरिदम के हिसाब से। मान लिया कि हमारे पास कुछ डाटा दिया हुआ है जिसमें 12 है, 40 है, इसके बाद हमारे पास 3 है, इसके बाद हमारे पास 2 है, इसके बाद हमारे पास 15 है। हमको इसको अरेंज करना है। एक बात आप जान लीजिए कि टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स हमारे पास है 1, 2, 3, 4 और 5। इसमें टोटल नंबर ऑफ पास 4 चलेगा। हर पास के बाद जो हेवीएस्ट एलिमेंट होगा वह अपने सबसे अप्रोप्रिएट प्लेस पे चला जाना चाहिए। बब्बल सॉर्ट का मतलब यही होता है। आइए खैर छोड़िए इसको, कुछ हो सकता है अभी कुछ हेवी लगे, हम लोग पास 1 शुरू करते हैं। तो फिर चलिए हम लोग पास 1 शुरू करते हैं। पास 1 में जो नंबर ऑफ आइटरेशन होगा वह डिपेंड करेगा कि कितना एलिमेंट है हमारे पास। तो हमारे पास एलिमेंट है 1, 2, 3, 4 और 5। इसके फर्स्ट साइकिल में इसके फर्स्ट साइकिल में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम एक इसको इंडिकेट करते हैं। फर्स्ट साइकिल में कुछ नहीं करना, फर्स्ट साइकिल में हम लोग 12 और 40 को कंपेयर करेंगे। चूंकि यहाँ पे 12 40 से छोटा है इसलिए कोई स्वैपिंग नहीं होगा, यानी कि इस साइकिल में यह 12, 40, 3, 2 और 15 एज it is रह जाएगा। इसी पास के सेकेंड साइकिल में, साइकिल 2 में, अब हम लोग चूंकि इन दोनों का कंपेयर कर चुके हैं तो अब हम लोग करेंगे 40 और 3 का। अब आप आसानी से ये समझ सकते हैं कि 40 बड़ा है, तो 40 जब बड़ा है तो फिर इसको स्वैप करके 3 वाले जगह पे लेके जाएंगे, यानी कि साइकिल 2 के बाद हमारा एलिमेंट कुछ इस तरह से अरेंज हो जाना चाहिए। 3 हो गया, फिर क्या हो गया, 40 हो गया, फिर क्या हो गया, 2 हो गया, फिर क्या हो गया, 15 हो गया। बहुत आसानी से आप देखिए कि 40 अब घसकना शुरू कर दिया, क्योंकि यह हेवीएस्ट एलिमेंट है और इसका नाम बब्बल सॉर्ट इसीलिए है कि ऐसे भी पानी में अगर कोई हेवी एलिमेंट अगर हम डालें तो बाल्टी के सबसे नीचे जाके बैठ जाता है। ठीक है, अभी इसी पास में हम हैं और साइकिल 3 में आ जाएंगे। अब साइकिल 3 में क्या होगा, इसको और इसको कंपेयर करें। देखिए फर्स्ट साइकिल में इसको इसको किए थे, कोई चेंज नहीं। सेकंड में फिर क्या किए, इसको इसको किए तो चेंज हुआ। फिर अब थर्ड साइकिल में क्या करेंगे, 40 और 2 को करेंगे, यानी कि 12 और 3 को अब कंसीडर नहीं करेंगे हम। और यहाँ आ गया 2, यहाँ आ गया 40 और यहाँ क्या आ गया 15। देखिए फिर से 40 अपने जगह पे जा रहा है। अब आ जाइए साइकिल 4। साइकिल 4 में क्या होगा कि फिर, फिर से 40 और 15 को कंपेयर करेंगे, तब क्या होगा 12, इसके बाद 3, 2, 4, नहीं 40 तो अब जाएगा उधर, इसका बाद आ जाएगा 15, इसका बाद आ जाएगा 40। इसमें टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट क्या था, 1 2 3 4 5। इसका टोटल नंबर ऑफ साइकिल 4 ही चलना था और 4 के बाद जो सबसे हेवीएस्ट एलिमेंट था हमारा उसको सबसे नीचे जाके बैठ जाना था, जो बैठ गया। इसका मतलब हुआ यह पास 1 बिल्कुल सही है। अब हम लोग क्या करेंगे कि पास 2 चलाना शुरू करेंगे। पास 2 के लिए जो पास 1 का जो हमारा वैल्यू होगा लास्ट साइकिल का, वही इसका पहला साइकिल आ जाएगा। तो आइए फिर से हम लोग शुरू करते हैं। इसका अब साइकिल 1, इसके साइकिल वन में फिर से वही होगा जो कि हम लोग ऊपर में जो हम लोग देख रहे थे, ट्वेल्व और थ्री को करेंगे, निश्चित रूप से स्वैपिंग होगा, तो होगा तो फिर क्या हो जाएगा, थ्री ट्वेल्व टू, इसके बाद फिफ्टीन फोर्टी, फिर हो जाएगा साइकिल टू। साइकिल टू में फिर से क्या होगा कि ट्वेल्व और टू को कंपेयर करेंगे तो निश्चित रूप से फिर ट्वेल्व भागेगा, क्योंकि वह हेवीएस्ट एलिमेंट है, वो वह हेवियर है किसके, दो से, तो आ जाएगा थ्री, इसका आ जाएगा टू, ट्वेल्व, फिफ्टीन और फोर्टी। ठीक है, अब हम लोग आ जाएंगे, साइकिल टू हो गया, अब हम लोग आ जाएंगे साइकिल थ्री में, क्योंकि एक साइकिल हर बार घटेगा, तो ऊपर में हमारा कितना चला था, ऊपर में हमारा चला था चार साइकिल, तो फिर इसमें निश्चित रूप से चलेगा तीन साइकिल, और तीसरे साइकिल के बाद हंड्रेड परसेंट जो सेकंड हेवियर होगा वह सेकंड लास्ट में जाना चाहिए, यही चेक है इसका। तो आइए जैसा देखते हैं, अब हम लोग बारह और पंद्रह को चेक करेंगे, कोई स्वैपिंग नहीं होगा। इसका मतलब हुआ कि थ्री टू, इसके बाद ट्वेल्व, फिफ्टीन, फोर्टी। ठीक है, अब यह पास कंप्लीट हो गया। Total number of pass total element minus one तक चलाना है हमको, तो फिर साइकिल थ्री हो गया, अब हो गया साइकिल फोर, फिर से नहीं साइकिल फोर नहीं होगा, साइकिल फोर तो इसमें हो ही नहीं सकता है, जैसा कि हमने आपसे कहा भी। अब यहां हो जाएगा पास थ्री, इस पास थ्री में एक साइकिल फिर कम होगा, तो फिर हो जाएगा साइकिल वन। अब क्या होगा, थ्री और टू को कंपेयर करेंगे, निश्चित रूप से थ्री भागेगा, भागना है तो भागेगा, तो फिर क्या हो जाएगा टू, यहां आ जाएगा थ्री, यहां आ जाएगा ट्वेल्व, यहां आ जाएगा फिफ्टीन, यहां आ जाएगा फोर्टी। अभी एक साइकिल और चलेगा, तो आइए चलाते हैं साइकिल टू। साइकिल टू में क्या होगा, थ्री और ट्वेल्व को हम लोग कंपेयर करेंगे, निश्चित रूप से कोई चेंज नहीं होगा, तो फिर से एलिमेंट यही रह जाएगा टू, थ्री, ट्वेल्व, फिफ्टीन और फोर्टी। इस बार दो ही साइकिल चलना था और जो हमारा थर्ड हे, हेवियर एलिमेंट था उसको थर्ड जगह पे आ जाना था। ठीक है, अभी एक बार और पास चलेगा, पास फोर। पास फोर के बाद जो हमारा एलिमेंट होगा इसमें अब साइकिल एक ही होगा, इसमें साइकिल एक ही आना है। इसमें क्या होगा, टू और थ्री को कंपेयर करेंगे, कोई चेंज होगा नहीं, तो नहीं होगा तो अरेंज ऐसे आ जाएगा, टू थ्री ट्वेल्व फिफ्टीन और फोर्टी। इस तरह से हमारा यह डेटा एलिमेंट जो हमको दिया गया था ट्वेल्व फोर्टी थ्री टू और फिफ्टीन, हम लोगों ने इसको अरेंज कर लिया। फिर से हम कुछ खास बात बोल दे रहे हैं कि total number of pass total number of element minus one होगा। पहला पास में total number of cycle total number of element minus one होगा, लेकिन पास दो में फिर एक साइकिल कम होगा, पास थ्री में फिर एक और साइकिल कम होगा, ऐसे करते करते लास्ट तक जाएगा। पहले पहले पास के कंप्लीट होने के बाद जो हमारा हेवीएस्ट एलिमेंट होगा इसको अपने जगह पे जाना चाहिए। अगर यह नहीं गया तो निश्चित रूप से आप समझिए कि आपका एल्गोरिदम गलत काम कर रहा है। पा, पास दो के बाद जो जो हमारा सेकंड हेवियर होगा यह सेकंड लास्ट में जाएगा। पास थ्री के बाद जो हमारा थर्ड होगा यह अपने जगह पे जाएगा और उसके बाद लास्ट जो पास बनेगा उसमें डाटा हमारा अरेंज हो जाना चाहिए। यही इसका लॉजिक होता है। इसी पे हम लोग प्रोग्राम लिखने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे लेकिन एक रूल आपको याद रख, रखना पड़ेगा। मान लिया कि आपने पास थ्री चलाया और किसी भी साइकिल में कोई भी स्वैपिंग नहीं हुआ, मतलब दोनों साइकिल में, तो अगर हम चाहें तो यहीं पे इसको छोड़ सकते हैं। इसका मतलब हुआ कि अब डेटा हमारा अरेंज हो चुका है। क्लियर है? फिर से हम बोल रहे हैं कि अगर हम कोई हम पास चलाए, इस पास के किसी भी साइकिल में कोई भी स्वैपिंग नहीं हुआ, अगर कोई भी स्वैपिंग नहीं हुआ इसका मतलब साफ है, इसका मतलब साफ है कि यानी डेटा हमारा अरेंज हो चुका है असेंडिंग ऑर्डर में। ठीक है, इसके बाद हम लोग छोड़ भी सकते हैं। यह इसका एक एट्रीब्यूट भी होता है Bubble Sorting का। क्लियर है? अब मुझे नहीं लगता है कि नहीं इसमें कोई अब डाउट होना चाहिए कि यानी जितना भी रहेगा उसके एक एलिमेंट कम तक का पास चलेगा। पहला पास में total number of element minus one होगा, फिर पास टू में, फिर पास थ्री में। ठीक है, पास फोर तक आते आते चूंकि टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट हमारे पास क्या था, पाँच था, एक दो तीन चार पाँच, तो पास फोर में हमारा डेटा निश्चित रूप से अरेंज हो जाना चाहिए। क्लियर है? मुझे लगता है कि ना अब हम लोग बिल्कुल इस बात को समझ चुके होंगे। इसीलिए अब नेक्स्ट वाले क्लास में हम लोग इसी रीजनिंग पे एक प्रोग्राम लिखने की कोशिश करेंगे। एग्जैक्ट इसी रीजनिंग का यूज करेंगे हम और यूज करेंगे, और साथ ही साथ इसको हम लोग सी के प्रोग्राम में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे। चलिए, thank you very much, thank you.